देश के तमाम ऐसे मुद्दें जो राजनीती में घूम रहे हैं लेकिन कौन सी वो राजनीती पार्टी है जो जनता के बीच जाकर अपनी उपस्तिती को उतना बहतर जता पाएगी जनता के बीच जाकर ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि वो और उनकी पार्टी किस तरीके से जनता से जुड़े हो मुद्दों को बहतर उठाने की कोशिश कर रही है इसी गड़ी में 36 गड़ के पूर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सीं के साथ आज हम 36 गड़ की जनता का मिज़ाज जानेंगे और ये पता करने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या कहता है दंगल 2019 इस लोग से बच्चुनाव में 2019 दंगल चल रहा है और इस लोग से बच्चुनाव में क्या कुछ दस्वीर निगल कर आती है बहुत महत्पूर्ण है पूरे देश में चर्चास बात को लेकर हो रही है क्या इस बार भी मोदी सरकार या विपक्ष जिन बातों को कह रहा है वो सच होता नजर आएगा अलग अलग राज्य की अपनी अलग अलग बाते हैं 36 गड़ क्या कुछ कहता है इसलिए 36 गड़ के पूर मुख्यमंद्री डॉक्टर रमन सिंग जी के साथ हम मौजूद है जो 36 गड़ के तमाम सुदूर इलाकों में घूमकर लोगों में ये भरुसा दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार भी मोदी सरकार डॉक्टर साब इस बार का लोगसभा चुनाओ क्या कुछ कहता है इसलिए भी मेत्वपूर है क्योंकि हाली में विदानसभा चुनाओ हुए है और 36 गड़ में कॉंग्रेस की सरकार बनी है तो लोगसभा चुनाओ से और विदानसभा चुनाओ कैसे अलग है लोगसभा के मुद्दे और विदानसभा के मुद्दे हमेशा अलग रहते हैं विदानसभा के मुद्दे के अधार पे चुनाओ लड़ा गया कोई अलग कारण से लेकर सरकार भारती जंतापाल्टी के नहीं बनी और अब जो चुनाओ हो रहा है लोगसभा का वो रास्ती मोदी जी के नाम और मोदी जी के काम से हो रहा है और इस देश के प्रधान मंत्री के चेहन के लिए कैसा व्यक्ति को प्रधान मंत्री बनाना है जो देश को विक्सित रास के रूप में ले जाए जो भारक का मान सम्मान गौरो बढ़ा है जो राजितिक तल नरेंद मोदी जी क के नेत्रित में हिंदुस्तान की सबसे बड़ी राजितिक पार्टी की रूप में काम कर रही है। विकास के नए किर्थमान इस्थाभित की है। आज मैं कह सकता हूँ आठ करोर लोगों को गैस सिलिंडर और चूले देने की बाद तेर करोर आवास की योजना तस करोर परिवार को पांस लाक तक के हिलाज के आश्मान भारत की बड़ी योजना 35 करोर लोगों के खाते खोलने की बाद और उससे बड़ी बाद देज का मान समान और गोरों बढ़ाने का काम किया। आज पाकिस्तान के साथ जिस प्रकार से नरेंद मोदीजी ने देड़ता दिखाया। बुलवामा के बाद जो सर्जिकल स्ट्राइक किया। पाकिस्तान को मजबूर होके अभिननन को भारत की सीवा में छोड़ने के लिए लाना पड़ा। तो आज देश में इस बात की सर्चा है कि मजबूर नई मजबूर पढ़ान मंतरी चाहिए। ससक भारत चाहिए। अभी मैंने आपके एक चुनावी सबा सुनी। उस चुनावी सबा में आपने जिक्र किया कि किसानों को करज माफी की बास सरकार ने की थी। उसमें आपने जिक्र किया कि आपने पब्लिक से पूछा कि किया किसी को बेरोजगारी भत्ता मिला क्या। आप उंगली उठा कर बताइए। तो ये तमाम मुद्वें जिनका जिक्र कॉंग्रेस के नेताओं ने जो की फिलाजगा में बैटे हुए। क्या आपको लगता है कि किसानों के साथ चलाबा हुआ है। पहिलाओं के साथ चलाओं हुआ हुआ शराबदी के नाम से बोट लिया गया। योकों के नाशान चलावा हुआ, थेईस लाग लोगों को विरोजगारी भट्तard 10,5 जार उपिया मेहना देने की बात थी, नौकरी पेशा लोगों को सिक्षा कर्मियों के साथ चलावा हुआ आठ साल से ज़्यादा काम करने वाले सिक्षा कर्मियों को रेगुलर करने की बात समीधा कर्मचारियों को वादा किया था उस पे भी उनके साथ चलावा हुआ किसानों में भी सबके करजे माफ नहीं हुए दो साल का बोनस अभी तक मिला नहीं और तो और आर्थिक इस्टि ऐसी खराब हो गई कि पेंसर मिलना बंद हो गया नमक बंद हो गया, चना बंद हो गया जिस सरकार सौ दिन में करज से डूब गई है साथ बार करज ले लिया है हारतिक दिस्टि से दिवालियपन के कगार बे ये तमाम सारे मुद्दे हैं लेकिन इसके बावजूद भी 36 गड़ के मुख्यमंतरी पूपईश बगेल कहते हैं कि हमने करजा माफ किया है और चुकि वो विपक्ष में हैं इसलिए सिवाय बॉखलाट के कुछ नहीं करेंगे और शराबंदी को लेकर भी हम आगे की सिथी क्रियट कर रहे हैं लेकिन 36 गड़ में हमिशा मौजूद थे हैं आपकर कुछ गंटे पहले उन्होंने एक जिक्र का कि भीमा मंदावी के साथ नकसरी ने जो कुछ किया नकसरी घटना हुई जवान शहीद हुए ये एक राजनितिक शड़यंत्र है इसके क्या माइन निकाले अबिश्या जी राष्टी अध्यक जी ने कहा बलकि भीमा मंदावी की पतनी जो दो दिन पहले जिसका पती नहीं रहा उसका पिता जो इसके सामने जवान बेटी की लास पड़ी थी उसकी माँ जिसके सामने उसका बच्चा भड़ा हुआ था ओन लोगों ने बिलगते विए आंसू पहते विए का गी ये राजनितिक हत्या है शड़यन्द पूरक मारा गया है इसका उचिस्तरी जाँच होना चीए उसकी पतनी ने खा सीवियाई की जाँच होना चीए हमेश शाजी ने भी और हम सब ने दोराया कि जब तक इसकी पूरी जाँच नहीं होगी यतार सामने नहीं आएगा जिसके पीजे कहीं नहीं राजी की शड़यन्द है और यह इसपस्ट होगा आज एक रोचक कारिक्टरम हमने देखा जिसमें 2014 में भारती जन्रता पार्टी ने चाय पर चर्चा की थी अब कॉंग्रेस और मुख्यमंत्री भूपेश बगेल आए पर चर्चा कर रहा है इसे कैसे देखते हैं आए की सिदी तो इतनी हालत खराब हो गई है आम आदमी का जीना जुबर हो गया है सीमें के रेट पर चर्चा होना चाहिए रेट के कीमत पर चर्चा होना चाहिए सीमेंट का रेट का कीमत शराब के कीमत क्यों बढ़ा दिया इस पर चर्चा होना चाहिए डेवलब्मेंट के सारे काम क्यों ठप हो गए पीड़वरूडी के उस पर चर्चा होना चाहिए सिचाई के सारे काम बंद होगा है उस पे चर्चा होना ची तो लोगों के लिए जो गरीबों के लिए खास तोर से जिनकी सबसे हालत खराब है उस गरीब वर्ग के लोगों के लिए जीना मुस्किल हो गया उनके लिए चर्चा होना जिये जिने पेंसर नहीं मिल पारा है उनके लिए चर्चा होना जिये जिनके तंखें नहीं मिल रहे है तो आये पर कहां चर्चा है? सौधी में कौन से आये बढ़ाने की योजना कौन सी योजना नहीं लाई है? सारे योजना ठप हो गए डेवलप्वेंट के काम बंद हो गए, कहां से आई उच्छा होगा? डेवलप्वेंट के काम बंद हो गए, कहां से आई उच्छा होगा? नरेंद्र मोदी का चहरा एक बड़े नेता के तोर पर बड़े पोस्टर में लग रहा है, और कमल का फूल बहुत छोटे में है, तो इक संकेत क्या है? मोदी का नाम, मोदी का काम, और मोदी जी को पजार मंतरी बनाना ही सबसे बड़ा बुद्दा है, और 36 गड़ में भी मोदी के नाम से वोटा लेता है। भूपेश बगेल आपकी चर्चा जादा नहीं कर रहे हैं, मोदी पर अटेक कर रहे हैं, और अप तो अपने आपको वो छोटा आदमी कहने लगें ट्रटर पर, जैसे बीजेपी ने चौकीदार, मैं हूँ चौकीदार कर दिया है, भूपेश बगेल और कॉंग्रेस के नेत हैं, चुनाओ प्रबंदन में, चुनाओ में टेग लाइन बहुत जोरदार है, तो हम चलेंगे पूरे सावर में डॉक्टर साप के साथ और कई मुद्वपर जर्चा करेंगे चुनाओ का केंद्र बिंदु यदि कोई है, चुनाओ में यदि जन्ता के बीच कोई व्यक्ति का नाम चल रहा है, अकेला नरेन मोदी के नाम से पूरा चुनाओ के रहा है चले के साथ और दिनाओता जिनाओवप जिनाओता है चले के धिनाओव से लोगे बले ही 2019 के लोगसभा का चुनाव इस्थानिय मुद्दों की जगे राश्ट्री मुद्दों पे हो लेकिन ऐसा क्यूं है यह हम पूसने 36 गड़ के पूरु मुख्यमत्री डॉक्टर रमन सिंगी से कमंद सिंकी एक चीज में देख रहा हूं कि यह चुनाव से ठानिय मुद्दों की बज़े राश्टी मुद्दों पे ज्यादा और राश्टु बात का मुद्दा भारती असमिता का मुद्दा आपके dawn में अमने देखाalnya अभिनंधन का मुद्द यह प्रास्मिता में क्यूं लोग समा के चुनाओं समान्ज तब पिछली बार भी और इसके बार भी तीन बार हम लोगों ने दोजार तीन आठ अबर तेरा में बढ़त ली थी तो मुद्दा रास्टी ही रहता है लोकल विशय चोटे हो जाते हैं गौड हो जाते हैं प्रदान मंतरी कोन बनेगा प्रदान मंतरी के इस्यू क्या है मुद्दे क्या है देश के लिए उनके नीती क्या है सोच क्या है और उस कलपना को सातार करने में आज जिसे नरेंद मोदी ब्राइब्ध मुधी जी के नाम नरेंद मुधी जी के काम अध्य का सबसे बड़ा भर्ना हुआ हुआ है चुनाओं कि जायने वाला फज लेंसको एक ससत्तु नितुनत चाहिए एक सक्तिशाली राश के निर्माणद केazy है कि एक मजबूत प्रधानमंत्री चाहिए और पजानमंती नरेंद मोधी के नाम सही पुरे देश में इस बार सुनाओं में हम जा रहे हैं और एक-एक मत्ता उन से जुड़ा हुआ है एक चीज ये देखने में आ रही है कि आपने देखा कि इस बीच भारती सेना को मोधी जी की सेना बताया गया उत्तर प्रदेश के गुख्यमंत्री योगी कहते हैं एक तरह बली दूसी तरह बजरंग बली बाद में वो माफी भी मागते है चुनाओं आयो की सुप्रीम कोड की लिगाय टाइन के बाद हिदायदों के बाद इस तरह की चीज़े क्यों हो रही है नहीं डेवलपेंट का मुद्दा सुरक्षा का मुद्दा मोदी जी के साथ जुड़ा हुआ है और मोदी जी ने जो पांच साल में जो काम किये वो 55 साल के काम से भारी है जो देश के लिए उन्होंने योजनाय बनाई जो योजना का क्रियान्वन किया बारत को एक मजबूर आधार सुदिण अदोसरजना निर्माण पुचा इंफ्राइस्ट्रक्षर हो गाओं का विदूतिकन काम हो नेसल आईवी स्टेट आईवी का निर्माण हो रास्ति सर के संस्थान बनाने का विशय हो या क्रिशी छेत में बड़ा आधार बनाना ये सा माम जनित्ता से पब्लिक से मेरे बातचीत की उनका ये मानना था कि अगर डॉक्टर रमान सिंग चुनाव लड़ते तो अच्छा होता क्योंकि यह उनकी पुरानी सीट है यहां से चुनकर दिल्ली मुनों ने उपस्तिती दी है वो क्यों निकड़े समझ में नहीं आता मगर मैं चुकि विदान सभा में विदाय की एशियत से अपनी भूम का निभाया 15 साल मुख्यमंत्री राग तो मुझे 36 गड़ में ही रहकर नेत्रस समालने की जमापदारी मिली है और मुझे लगता है कि डप्टर रमन ही क्यों भारती जन्ता पार्टी का कोई सिपाही भी लड़ेगा कोई कारकरता भी चुना लड़ेगा जैसे संतोस पंडी लड़ रहे हैं तो हम सब पिलके उतने ही ताकत से लगे हैं मोधी जी के नाम से वो जीते गा तो क्या पार्टी ने ऐसा फैसला किया कि तीनों मुख्यमंत्री जहां पर विदान सभा चुना हुए जहां पर बीजेपी आरी वो तीनों ही मुख्यमंत्री आप चुनाओ ना लड़े लोग सभा कि मैंने तो कोई दावा नहीं किया था और मेरी एक्षा भी नहीं थी पर ऐसा कोई फैसला अलग से नहीं हुआ है अलग अलग बिश्यों में चर्चा हो जी विदान सभा चुनाओ में जो बीजेपी सरकार हरी है आला कि 15 साल का अंतर था एक बड़ा बहुत-बड़ा समय होता है तो आपको क्या लगता है उन उर्स का असर उनके मुद्दू का असर उनके नेताओं का असर लोग सभा में होगा नहीं एक बार एंटी इंकम्बेंसी 15 साल का था कही नहीं कही नरा किरिणों में महत्व पूनहें आप कested मyers कि हमानते हैं कि औरी जी कहते हैं कि साट साल में विकास नहीं हुआ वह कहते हैं कि कांग्रेस को हरा यह गरीमी मिटाई है कॉंग्रेस को बाहर कर दीजिए इसके सासाथ वो कहते हैं कर देश को मजबूत करना है विदेश्यों में पसदी दर्ज करना है गरीबों के लिए कुछ करना है तो एक बार फिर से मोधी सरकार क्या वाकई ऐसा मुंगिन है मोधी जी ने जनता को ये विश्वास दिलाया है गरीबों के लिए किसानों के लिए मस्तूरों के लिए जितनी योजनाय उन्होंने लाई है तो आज पुरे देश को भरोसा है कि कोई निड़ाय निड़ाय ले सकता है वो इस देश में इमानदारी के साथ काम कर सकता है प्रस् तुझाद सकता है यह महातबन मोतों में कोई अगोई कर सकता है उसमें अकेले नरेंद मोती है हैए एक सवाल और मैं आप से पूछना चाहता हूँ अगर क्योंकि ये तो जन्वा ये करेगी अगर केंद्र में सरकार बन जाती है तो क्या डॉक्टर रमन सिंग को हम केंद्रिय मंत्री के तौर पर देखें? मुझे नहीं लगता भी कोई यह तो बहुत ही फाइपोधिकल प्रस्ट है ऐसे कोई संभावना मुझे नहीं लगता कि फिलाल भई पिशली बार की तरह बेतर से बेतर स्थिती में पिशली बार की तरह 2019 का लोगसपद चुनो कई माईनों में मैतवपूर्ण बाना जा रहा है एक तरफ महागडबंदन है और महागडबंदन अपने आप में एक मजबूत स्थिती बताने की कोशिश कर रहा है महागडबंदन के बारे में जिकर है क्योंकि तमाम सारी पार्टियां इधर मायबती और अखिलेश का गडबंदन है उदर एक अलग महागडबंदन है जिसको आप ठक गडबंदन कहते हैं क्या बीजेपी पर ये महागडबंदन या विपक्ष का जो फ्रंट है वो असर डाल देखिए बोटों को सेंट्लाइज करने के लिए बोटों को भटने से रोकने के लिए कहिने कही Maintenance कट पंदन हो रहा आ है भारतीजन्दा पार्टी ने भी कुछ मित्र दलों के साथ पादशीट किया है समझवता किया है बगर मुझे लगता है कि यह जो कटबंदर है जहां अलग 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 राजों में अलग अलग लड़ भी रहें दूसरे के खिलाफ महमता के खिलाफ लड़ रहें समाजवादियों के खिलाफ लड़ रहें अलग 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 राजों में कांगरेसिन के खिलाफ भी लड़ रह पूरे रास्तुरा भी कोई संदोता नहीं हुआ है एक अंतिन सवाल में आप से पूछना चाहता हूं कि भूपेश बगेल बतौर मुख्यमंत्री उनकी सरकार कुछ कारवाईया कर रही है वो IPS मुखेश कुपका के खलाब कारवाई हो रही है आपके दमा डॉक्टर पुनित के कर रहे हैं कि अगर नरेद्र मोधी चौकीदार हैं तो डॉक्टर पुनित को पकड़े इस कारवाई को अब कैसे मांते हैं यह सारी काम और सारी प्रक्रिया मैंने पहले भी कहा कि यदि कोई आरोप प्रत्यारोप लगा है इसका ही की रास्ता है नियालाय से जो फैसला नियालाय से दूद का दूद पानी का पानी हो जाना चाहिए और जितने भी आरोप लगाया जा रहा है कहीं ने कहीं इसमें राजनेतिक एक बूँ आ रही है राजनेतिक शणेंत्र की स्थिवी आ रही है ऐसा बखा जा रहा है लेकिं 2019 को चुनाओ कई माइनों में के सितारे कौन होगा फिलाज 36 कर से मैं मनोज मनू केमरमेन विश्वकर्मा के साथ तमाम प्रिस्ट्यों पर नजर के साथ तमाम मुद्दों के साथ चरसा के साथ यहां की जंबावना को देखते हुए आपके सामने ये रेपोर्ट रख रहा है आने वाले समय में देखते हैं के आगर कौन बनेगा विजिता और कौन बनेगा दंकल का पहनवान